Hello everyone, welcome to my YouTube channel. So <clears throat> आज हम एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में स्टडी करेंगे and that topic is quadratic equation. Generally competitive exam में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, जैसे आपका एनडीए हो गया, एसएसआर, डबल ए बैच, या फिर कोई स्टेट एग्ज़ाम है, या फिर अभी जैसे hp tet non medical का जो एग्ज़ाम है वो 6 दिसंबर को कंडक्ट करवाया जाएगा अभी, ठीक है। सो पॉसिबिलिटी है कि इस टॉपिक से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। सो quadratic equation. इस वीडियो में हम जस्ट एक इंट्रोडक्शन पार्ट कवर करेंगे, बाकी एडवांस लेवल के कॉन्सेप्ट और क्वेश्चन जो होंगे प्रीवियस ईयर के, जो hp tet में या किसी और एग्जाम में होंगे, तो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। इस वीडियो में जस्ट एक इंट्रोडक्शन पार्ट कवर किया जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि quadratic equation है क्या। सो बेसिकली ये जो quadratic equation है, इसको कवर करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्या चीज़ होती है, राइट। देखते हैं। सो एनी एक्सप्रेशन जो a x square plus b x plus c इस फॉर्म में हो, उसको मैं क्या बोलूँगा? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। क्या बोलूँगा? Quadratic polynomial. सो जिसमें खास बात यह है कि ए बी सी जो है वो आपके क्या होने चाहिए? रियल नंबर होने चाहिए। क्या होने चाहिए? रियल नंबर होने चाहिए। अब अगर इसी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को अगर मैं जीरो के बराबर इक्वेट कर दूं, ठीक है, अगर इसी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को मैं जीरो के बराबर इक्वेट कर दूं, यही क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्या बन जाएगा? क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगा, राइट। यही क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल मेरा क्या बन जाएगा? क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगा, ठीक है। अब कंडीशन क्या है कि ए बी सी जो है वो क्या है? आपकी रियल नंबर है। क्या है? रियल नंबर है। और एक और कंडीशन है कि ये जो ए है आपका, ठीक है, ए जो है ये आपका जीरो नहीं होना चाहिए। ए जो है वो जीरो नहीं होना चाहिए। अगर जीरो हो जाए तो, तो फिर देखते हैं क्या बन जाएगा। सो अगर ए ही यहाँ पे जीरो हो गया तो बचेगा क्या? B x plus c is equals to zero. तो ये मेरे पास एक लीनियर इक्वेशन है। क्या है? लीनियर इक्वेशन। अच्छा, क्वाड्रेटिक है, लीनियर है, क्या पहचान होती है, है ना। देखो एक और पहचान होती है किससे, वो होती है डिग्री से, ठीक है। किससे पहचान होती है? डिग्री से। Let's say मेरे पास डिग्री है वन, ठीक है। सो जिस एक्सप्रेशन की जैसे बी एक्स प्लस सी है, है ना, ये एक आपकी लीनियर इक्वेशन है। क्या है? लीनियर इक्वेशन। कैसे पता चला? डिग्री से, ठीक है। सो जैसे डिग्री क्या चीज़ होती है कि वेरिएबल की हाईएस्ट पावर, ठीक है। अब जैसे इधर ही देखो, इधर वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कितनी है? टू, ठीक है। सो आपकी जो quadratic equation है इसकी डिग्री कितनी होती है आपकी? टू। जो आपकी लीनियर पॉलिनोमियल जो लीनियर इक्वेशन होती है उसकी डिग्री कितनी होती है आपके पास? वन, ठीक है। क्यूबिक थ्री, है ना।
अब यहाँ पे ये है कि according to fundamental theorem of arithmetic, जिस इक्वेशन की जितनी डिग्री उसके उतने रूट एग्जिस्ट करते हैं, है ना। अब जैसे ही आपकी लीनियर है तो लीनियर की डिग्री होती है वन, तो दैट मीन उसका एक ही रूट एग्जिस्ट करेगा। हाँ, अब यहाँ पे मैं वर्ड यूज कर रहा हूँ रूट, उसको आप जीरो बोल सकते हो, उसको आप सॉल्यूशन बोल सकते हो, बात सेम है, ठीक है। सो यहाँ पे ठीक है, जैसे अब मतलब कि ए है आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो इसके कितने रूट एग्जिस्ट करेंगे, टू रूट एग्जिस्ट करेंगे, ठीक है। टू रूट्स, रूट्स बोल लो चाहे आप जीरो बोल लो, है ना, जीरोज, या फिर आप इसको सॉल्यूशन बोल लो, तो बात सेम है, है ना। ये तीनों एक ही चीज़ें हैं, रूट हो गया, जीरो हो गया, सॉल्यूशन हो गया, ठीक है। आपको ये भी पूछ सकते हैं कि find the solution, find the zeros, या फिर find the root of the quadratic equation. तो बेसिकली अब हमने नेक्स्ट क्या करना है कि हमने इन क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व कैसे करना है, है ना। जनरली हमने टेंथ क्लास में क्या पढ़ा हुआ, factorisation method, completing the whole square, है ना, और जैसे क्वाड्रेटिक फार्मूला, उनसे हम हमने सॉल्व करना सीखा हुआ है कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हम सॉल्व करते हैं। लेकिन हम इस वीडियो में क्या करेंगे कि फास्ट, है ना, कैसे हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन को क्विकली सॉल्व करेंगे, है ना, वो मेथड हम डिस्कस करेंगे अभी। तो लेकिन एक कॉन्सेप्ट और है, वो कॉन्सेप्ट क्या है कि टर्म्स का कॉन्सेप्ट। क्या देखते हैं कि जैसे ही हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, मैं आपसे पूछ लूं कि मैक्सिमम नंबर ऑफ टर्म्स बताओ कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन में मैक्सिमम नंबर ऑफ टर्म्स कितनी पॉसिबल हो सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन मेरा क्या है कि maximum number of terms, maximum number of terms quadratic equation में मैक्सिमम नंबर ऑफ टर्म जो है वो कितनी हो सकती हैं, ठीक है। तो वो होती हैं आपकी तीन। कैसे आया देखो, जैसे मैं एग्जांपल ले लूं, two x square plus four x plus five is equals to zero, ये मेरे का मेरे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। तो आप देखें कि ये वन टू थ्री कितनी टर्म है, थ्री टर्म है। लेट से मैं ले लेता हूं यहाँ पे two x square plus six is equals to zero, तो क्या ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है? ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसकी डिग्री जो है वो कितनी है, टू है, है ना। लेकिन हम आप बोलोगे कि आप तो बोल रहे थे कि जो equation a x square plus b x plus c is equal to zero के फॉर्म में है वही क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, होती है, है ना। तो आप देखो ना, कंपेयर करो, a x square plus b x plus c is equals to zero की फॉर्म में ये है। देखो ए की वैल्यू कितनी है टू, बी यहाँ पे कितना है जीरो, और सी की वैल्यू प्लस सिक्स है आपके पास। तो ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है लेकिन इनकम्प्लीट है, है ना, लेकिन है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है। तो अब आप देखो कितनी टर्म है यहाँ पे, वन टू, तो देखो यहाँ पे टर्म कितनी है मेरे पास, टू टर्म आई थी।
है ना। जैसे मैं बोलूं आपको कि four x square, four x square is equals to zero, so four x square is equals to zero, ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है जिसमें ए की वैल्यू फोर है, बी की वैल्यू जीरो और सी की वैल्यू जीरो और तीनों ही रियल नंबर हैं, है ना। सो, यहाँ पे टर्म कितनी है मेरे पास, वन। अब देखो यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन थी, ये भी, ये भी और ये भी, है ना, लेकिन टर्म यहाँ पे कितनी है वन, यहाँ पे कितनी है टू और यहाँ पे कितनी है थ्री है, है ना। तो वही क्वेश्चन था कि मैक्सिमम नंबर ऑफ टर्म्स जो है वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कितनी होती हैं, तो वो कितनी होती हैं, तीन। तीन से ज़्यादा टर्म जो है वो पॉसिबल नहीं हो सकती क्वाड्रेटिक इक्वेशन में। ये इस तरीके को आप ऐसे भी कर सकते हो कि जैसे नंबर ऑफ टर्म्स निकालनी है मैक्सिमम, तो आप डिग्री में ना एक ऐड कर दिया करो। डिग्री कितनी थी इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन की, टू, तो टू में एक ऐड कर दो तो कितना आ जाएगा, तीन, तो वो मैक्सिमम होता है नंबर ऑफ टर्म, ठीक है। जैसे आप लीनियर की बात कर लो, ठीक है, लीनियर इक्वेशन की बात कर लो, जैसे लीनियर इक्वेशन की बात कर लेते हैं हम, तो लीनियर इक्वेशन की जो आपकी जर्नल होती है form a x plus b is equals to sorry zero, ये आपके पास एक क्या है, लीनियर इक्वेशन, जिसमें डिग्री कितनी है वन, डिग्री कितनी है वन। तो आप खुद देखो कि अगर हमने मैक्सिमम नंबर ऑफ टर्म्स निकालनी है, ठीक है, मैक्सिमम नंबर ऑफ टर्म्स निकालनी है तो डिग्री में एक ऐड कर दो, तो डिग्री में एक ऐड कर दिया वन प्लस वन टू, तो मतलब इसमें जो मैक्सिमम नंबर ऑफ टर्म्स होंगी लीनियर लीनियर इक्वेशन में, तो वो कितनी होंगी, टू। जैसे ये हो गया दो टर्म। अब जैसे मैं बोलूं <coughs> sorry four x plus three is equals to zero, तो ये मेरे पास एक क्या है, लीनियर इक्वेशन है, है ना, क्योंकि ए एक्स प्लस बी की फॉर्म में है और ए की वैल्यू फोर, बी की वैल्यू थ्री। अगर मैं डिग्री की बात करूं तो डिग्री कितनी है यहाँ पे वन, है ना, और नंबर ऑफ टर्म्स देख लो एक और एक ये आ गई, दो टर्म्स आ गई आपके पास, ठीक है। लेकिन अगर मैं आपको यहाँ पे लिखूं two x is equal to zero, तो यार यहाँ ये भी तो एक लीनियर आपकी इक्वेशन है, है ना। कैसे, डिग्री देखो कितनी है वन, तो ठीक है, ए की वैल्यू टू और बी की वैल्यू क्या है यहाँ पे जीरो है, है ना। लेकिन टर्म्स कितनी है यहाँ पे वन, <clears throat> यहाँ पे टर्म कितनी वन, यहाँ पे टर्म कितनी है टू। लेकिन हमारा क्वेश्चन मिनिमम नहीं था, हमारा क्वेश्चन था कि मैक्सिमम नंबर ऑफ टर्म्स क्या है, ठीक है। तो वैसे आप निकाल सकते हो, डिग्री में एक ऐड कर दो, वो वो उस इक्वेशन का, उस इक्वेशन में मैक्सिमम नंबर ऑफ टर्म्स बताएगा, बता देगा कि कितने नंबर ऑफ टर्म्स जो है वो पॉसिबल होती है मैक्सिमम, ठीक है। डिग्री में एक ऐड कर दो आप, ठीक है।
तो चलिए नेक्स्ट करते हैं हम। नेक्स्ट है कि जैसे लेट्स से ये मेरे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, <clears throat> ठीक है। तो लेट्स से मैं मान लेता हूं कि अल्फा और बीटा ये क्या है, दो रूट। हमने अभी देखा ना कि जिसकी जितनी डिग्री उसके उतने रूट एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। सो मैं मान लेता हूं कि अल्फा और बीटा मेरे पास दो रूट्स हैं, है ना। अब रूट्स बोलो चाहे जीरो बोलो, जीरोस, ठीक है, चाहे आप सॉल्यूशन बोलो, है ना, सेम मतलब है इनका, हमने पीछे भी अभी देखा है। तो यहाँ पे ना एक दो रिलेशन एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है, कोएफिशिएंट्स में। कैसे वो रिलेशन होते हैं, अल्फा प्लस बीटा, यानी कि सम ऑफ रूट्स। हमने दो रूट मान लिए अल्फा और बीटा, सम ऑफ रूट्स, ठीक है। हमने क्या किया, दो रूट्स का सम किया, वो किसके बराबर होता है, माइनस बी अपॉन ए के बराबर। ये कहाँ से आएंगे, ये यहाँ से आएंगे, कंपेयर करके क्वेश्चन से पता चल जाएगा ए और बी की वैल्यू, ठीक है। ये क्या है, ए और ए क्या है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट, और बी क्या है, एक्स का कोएफिशिएंट, ठीक है। ये आगे है alpha into beta product of roots, वो किसके बराबर आएगा, सी अपॉन ए। अब ए बी सी की वैल्यू तो इक्वेशन से आपको मिल जाएगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है, इसका हम यूज भी करेंगे, राइट। सो ठीक है, इतना क्लियर हो गया होगा आई थिंक आपको। सो बेसिकली जो रूट्स हम निकालते हैं इस <clears throat> quadratic equation के, वो आपने देखे होंगे, डिफरेंट डिफरेंट मेथड होते हैं आपके पास, ठीक है। जैसे तीन तो फेमस होते हैं आपके, ठीक है, जो हमने टेंथ क्लास में पढ़े हुए होंगे आपने, ठीक है। एक है आपका फैक्टराइजेशन, फैक्टराइजेशन है ना। एक होता है आपके पास completing the whole square, completing the whole square, और एक होता है आपके पास डिस्क्रिमिनेंट वाला, है ना, डिस्क्रिमिनेंट फॉर्मूला। हर हर मेथड अपनी जगह पे ठीक है, है ना, लेकिन हमने एग्जाम में इनको परफॉर्म नहीं करना, हमने एग्जाम में इनका यूज़ नहीं करना। क्यों? क्योंकि ये टाइम टेकिंग प्रोसेस होती है इनको सॉल्व करने के लिए, ठीक है, टाइम लगता है। सो वो हमने नहीं करना, क्योंकि हम बोर्ड एग्जाम में थोड़ी हैं बैठे हुए, ठीक है, हम तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठे हुए हैं। सो हम ये कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन की कि उनको कैसे जल्दी से सॉल्व किया जाए, ठीक है। सो ट्राई करते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं कुछ, ठीक है ना। तो देखते हैं कैसे, कोई अच्छा मेथड है, बहुत अच्छा मेथड है। तो जैसे six x square plus x minus two is equals to zero, ठीक है। ये मेरे पास एक क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, है ना, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। तो we wish to find the roots, है ना, रूट निकालने हैं मुझे इसके। सो कैसे निकालेंगे, मेथड पहले आप सीख लो, है ना, अच्छे से पहले सीख लो, फिर हम प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। ये जो ए है, ए और सी, मेन काम हमारा ए और सी से होगा, ठीक है। करना क्या है बेसिकली, हमने करने होते हैं इनके फैक्टर। सिक्स को क्या लिख सक लिख सकता हूं मैं, टू और थ्री, मतलब मतलब फैक्टर एज अ फैक्टर। और इस टू को मैं क्या लिख सकता हूं, टू इंटू वन, टू और वन के फॉर्म में, ठीक है। अब आपके पास क्या आया, वन टू थ्री, मतलब ठीक है, ये ये जो दिखाई दे रहे होंगे आपको। अब करना क्या है, ये जो b है ना, b कितना है यहाँ पे वन है ना। अब इनको ऐसा कुछ मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई प्लस माइनस ऐसा करो कि मेरे पास ये कोफिशिएंट जो b है ये आए। समझो आप बात को, जैसे टू टू या फोर, फोर माइनस थ्री कर दूं तो मेरे पास वन आ जाएगा, ठीक है। तो देखो फोर माइनस थ्री, ध्यान से देखना इस चीज़ को, अदरवाइज मैं अभी आपको समझाऊंगा तो थोड़ा टाइम लगेगा। जब हमारी प्रैक्टिस हो जाएगी तो ये क्वेश्चन तो मैं कहता हूँ कि क्वाड्रेटिक क्वेश्चन को आप दस सेकंड में सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। देखो फैक्टर कर लिए, अब ऐसा प्लस माइनस करना है, मल्टीप्लाई करो, ठीक है। तो टू टू या फोर, फोर माइनस थ्री मेरे पास कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। अब नेक्स्ट आपने क्या करना है, इनके साइन चेंज कर दो। फोर है, साइन चेंज हो जाएगा तो माइनस फोर, माइनस थ्री है, इसका साइन चेंज हो गया तो ये हो गया आपके पास थ्री, इतना हो गया, राइट। अब लास्ट स्टेप क्या होता है कि a मतलब एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होता है उससे आप क्या कर दोगे, डिवाइड कर दोगे, ठीक है। तो सिक्स से डिवाइड कर दो आप, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, ये एक तो रूट आ गया आपके पास वन बाय टू और दूसरा कितना आ जाएगा माइनस टू बाय थ्री। बस ये आपके पास दो क्या आ गए, रूट्स आ गए इसी क्वेश्चन के। कोई ज़रूरत नहीं है फैक्टराइजेशन करने की, कोई ज़रूरत नहीं है डिस्क्रिमिनेंट करने की, है ना। हाँ कई क्वेश्चन होंगे यहाँ पे यूज़ उसका होता है, लेकिन मैक्सिमम आप इस मेथड को यूज़ करो, है ना, अगर स्पीड देखनी है आपने, स्पीड लेके आनी है तो, ठीक है। तो कितना क्या सोल्यूशन आ गया इसके, एक वन बाय टू और माइनस टू बाय थ्री, ठीक है। एग्जाम्पल एक और देखते हैं हम। जैसे जैसे हम प्रैक्टिस करेंगे वैसे वैसे इस मेथड एक्यूरेट एक्यूरेसी उतनी जल्दी आएगी आपकी, ठीक है, स्पीड और एक्यूरेसी। जैसे एक और ले लेते हैं, nine x square plus seven x minus two is equals to zero, ठीक है। तो देखते हैं कैसे सॉल्व करना है हम हमने इसको। सो, करो स्प्लिट इसको, कैसे लिख सकता हूँ, थ्री इंटू थ्री और इस टू इसको क्या लिख सकता हूँ, टू इंटू वन, ठीक है, टू इंटू वन। सो अब क्या करो कि मल्टीप्लाई करो फैक्टर्स को, ठीक है। इनको देखो कैसे मैं अरेंज कर सकता हूँ कि मेरा क्या बन जाए, सेवन बन जाए। तो यहाँ तो नहीं दिखाई दे रहा मुझे, ठीक है। देखो थ्री टू सिक्स, सिक्स तो थ्री, कोई पॉसिबिलिटी नहीं बनती। तो देखो अगर थ्री इंटू थ्री नहीं बन रहा तो ये एक तो ये भी है कि नाइन इंटू वन है ना। अब देखो नाइन माइनस टू बन गया, यही चीज देखनी है बस आपको। नाइन माइनस टू कर दिया तो सेवन आ जाएगा। अब इनके कर दो साइन चेंज, नाइन उधर मतलब कि <clears throat> साइन चेंज होगा तो माइनस नाइन ये प्लस में था, दूसरा माइनस टू है तो साइन चेंज करके प्लस टू आ जाएगा, ठीक है। सो नेक्स्ट आपने क्या करना होता है कि एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट से क्या करना है, डिवाइड। तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट नाइन और इधर आ जाएगा नाइन, कैंसिल करोगे ये आ जाएगा माइनस वन और दूसरा आ जाएगा आपके पास टू अपॉन में नाइन, ठीक है। यस बिल्कुल सही है, ठीक है। तो ये आपके पास क्या आ गए रूट्स। आप एक चीज और नोटिस करो यहाँ पे कि ये जो इसके रूट्स निकल के आते हैं ना इक्वेशन के, उनको आप इस इक्वेशन में पुट करके देखना, लेफ्ट हैंड हैंड साइड जो है वो राइट हैंड साइड के क्या आती है, इक्वल आती है। मतलब कि ये जो रूट्स है ना ये इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट और करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं हम, ठीक है, कि Quadratic Equations को कैसे जल्दी कर सकते हैं हम सॉल्व, ठीक है। देखो एक और example, three x square plus two root five x minus में five is equals to zero, ठीक है। तो देखते हैं कैसे सॉल्व करना है इसको जल्दी। सो, इसको करो सेपरेट, थ्री इंटू वन लिख सकता हूँ इसको, फाइव और वन। अब देखो अब यहाँ पे क्या आ गया, टू रूट फाइव, बी की वैल्यू कितनी है, टू रूट फाइव। सो जब रूट आ जाता है ना तो फिर फर्दर जैसे फाइव है तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, root five into root five, ठीक है। अब करो प्लस माइनस ऐसा, अब आपके पास आपने फाइव को नहीं कंसिडर करना, अब आप देखो रूट फाइव, रूट फाइव और थ्री और वन, तो देखो three into root five, three into root five और root five into one root five. अब इनको माइनस कर दूं अगर मैं तो मेरे पास टू रूट फाइव आ जाएगा कि नहीं आएगा बोलो। Three root five minus root five तो मेरे पास आ जाएगा आंसर। तो आप यहाँ पे लिखो थ्री रूट फाइव माइनस में रूट फाइव, ठीक है। अब दोनों के क्या करने हैं, साइन चेंज कर दो, ठीक है। ये प्लस का था, साइन चेंज करके क्या हो जाएगा माइनस थ्री रूट फाइव, और दूसरा ये माइनस का तो साइन चेंज करके रूट फाइव, ठीक है, इतना हो गया। अब क्या करना होता है, एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट से डिवाइड कर देना, थ्री से डिवाइड कर देंगे इसको। सो थ्री से थ्री कैंसिल, एक रूट आ गया माइनस रूट फाइव और दूसरा आ गया रूट फाइव बाय थ्री। तो आपके पास ये जो है ये दो रूट जो है वो इसके एग्जिस्ट कर गए, ठीक है जी, बिल्कुल सही है। तो नेक्स्ट देखते हैं, एक और एग्जांपल देखते हैं इसकी।
देखो ये आपको डायरेक्ट नहीं आएगा सॉल्व करने के लिए कि, कि क्वेश्चन दे दे जाएंगे तो बोलेंगे सॉल्व, नहीं, लेकिन कुछ क्वेश्चन है भी है प्रीवियस ईयर के, जैसे मैंने चेक किया था तो उसमें इनडायरेक्टली लेकिन आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करना ही पड़ता है, है ना। जैसे एक और एग्जांपल लेते हैं हम, x square minus eight x plus sixteen is equals to zero, ठीक है। सो ये आपके पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, तो कैसे सॉल्व करेंगे, जल्दी करना है आप सॉल्व, ठीक है। वन वन, अब इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, टू इंटू एट, है ना। अब देखो, अब यहाँ पे कोई पॉसिबिलिटी नहीं बन रही, माइनस एट बनेगा नहीं, तो अगर टू एट नहीं बना तो आप देखो फोर और फोर ले लो, ये भी एक पॉसिबिलिटी बन रही है, है ना। ये तो आपको आइडेंटिफाई करना है कि ठीक है। सो अब देखो ये माइनस फोर और माइनस फोर बन गया, है ना, माइनस फोर और माइनस फोर बन गया। अब इन दोनों के साइन चेंज करोगे तो फोर और फोर आएगा, और वन से डिवाइड करोगे तो आपके पास आंसर वही आएगा, क्या, फोर और फोर। ये आपके पास दो रूट्स आ गए, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है आपके पास this is eight x square minus twenty two x minus twenty one is equals to zero, ठीक है। इसके रूट निकालेंगे हम। सो देखो कैसे निकालेंगे, इसको लिख लो टू फोर और ये आ जाएगा मेरे पास थ्री और सेवन, एज अ फैक्टर तोड़ो जल्दी जल्दी, ठीक है। तो अब देखो कैसे कर सकता हूँ मैं, सेवन फोर या जैसे मैं ट्वेंटी एट और थ्री टू या सिक्स, इनको माइनस करूंगा तो बात बन गई मेरी। अब ये तो आपको देखना है, है ना, कितना फास्ट करना है। तो बन गया मेरा क्या, माइनस ट्वेंटी एट और प्लस में सिक्स, माइनस ट्वेंटी एट और प्लस में सिक्स, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, माइनस में ट्वेंटी टू बन गया। अच्छा, अब इनके साइन चेंज कर दो, ट्वेंटी एट और माइनस सिक्स, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट से डिवाइड कर दो तो कर दिया दो तीन, ठीक है। एक आ गया रूट माइनस थ्री अपॉन में फोर, इधर करोगे सेवन फोर या ये आ जाएगा आपके पास सेवन अपॉन में टू, ये आपके पास दो। तो देखो कितना टाइम लग रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा दस सेकंड लग जाएंगे, छः से सात सेकंड लगेंगे, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपका। Seven by two minus three by four, ठीक है। सो आप भी प्रैक्टिस करो, अलग अलग क्वाड्रेटिक इक्वेशन लो और प्रैक्टिस करते जाओ, ठीक है, स्पीड तभी बढ़ेगी आपकी। तो एक और जैसे क्वेश्चन ले लेते हैं हम, जैसे क्वेश्चन है सॉल्व, जनरली आ जाता है कि एक बार क्वेश्चन ही आपके पास एग्जाम में। So one upon two minus one upon two minus one upon two minus में एक्स। देखो देखने में कैसा थोड़ा और अजीब सा लगता है ये क्वेश्चन, लेकिन है क्वाड्रेटिक इक्वेशन से सॉल्व होना, होना है इसने भी, ठीक है। देखो कैसे करेंगे। अब देखो कि देखो x की ये वैल्यू दी है आपको, है ना, तो आप देखेंगे यहाँ पे कैसे सॉल्व करना है, अप्रोच क्या होगी।
ये टू माइनस, अब यहाँ पे एक चीज देखो आप, एक चीज देखो, ये जो ये वाला पैटर्न है, ये जो ये वाला पैटर्न है, ये तो एज इट इज वही है जो x की वैल्यू है पूरी। ध्यान से देखो कि x equals one upon two minus one upon में two minus one upon two minus x है, यहां तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वन अपॉन टू माइनस, अब ये जो ये वाला है आपका पूरे का पूरा फैक्टर, मतलब कि ये जो पूरे का पूरा एक्सप्रेशन देख रहे हो आप, ये एज इट इज एक्स ही है, है ना, एक्स ही है। तो आप इस चीज को क्या लिख सकते हो, एज अ एक्स मान सकते हो आप, ठीक है। नहीं, यहां पे आएगा एक्स, ठीक है, यहां पे आएगा एक्स, ठीक है ना। तो ठीक है, तो जब मैंने इसको एक्स मान लिया तो आप इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ पे सॉल्व कर सकते हो आगे। सो ये आ जाएगा आपके पास two x minus x square is equals to one, one इधर ले आओ, two x minus x square minus one is equals to zero, sign change कर दो, x square minus two x plus one is equals to zero. बन गई क्वाड्रेटिक इक्वेशन, बनी क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब उसी मेथड से सॉल्व करना है, ये नहीं फैक्टराइजेशन करना अलग पड़े, नहीं, वन वन आ गया तो minus one minus one, one one upon में वन, तो वन वन आ गया मेरे पास क्या सोल्यूशन, है ना। यही करना था, सॉल्व ही करना था। तो ये इसके आगे क्या फैक्टर आ गया इसके वन वन, ठीक है। सो इस वीडियो में हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन का एक जनरल टॉपिक उठाया, ठीक है, जनरल डिस्कशन की है इसके ऊपर, है ना, इंट्रोडक्शन पार्ट। अब नेक्स्ट वीडियो में हम इसके कुछ एडवांस में <clears throat> कॉन्सेप्ट्स और कुछ जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आए होंगे उनके बारे में अच्छे से डिस्कस करेंगे, right. So thanks for watching this video.